मात्र दस दिन में आप देख सकते हैं कि दो से तीन सेंटीमीटर जड़ें इसमें आ चुकी हैं और यह गंबले में लगाने के लिए तयार है नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने प्रोग्राम किचन गालडन विद प्येस बंडारी में जैसे कि आप देख सकते हैं यह अनानास याने की पैनेपल का पौदा है जिसको मैंने गंबले में उगाया है क्या आप लोगों को पता है कि अनानास का पौदा भी स्वाज़ते के लिए बहुत ही लाबकारी है यह 24 गंटे ऑक्सिजन देता है आप इसको इंडोर आउर्डोर कहीं भी लगा सकते हैं इसको बहुत कम पानी की जुरत होती है और यह हवा को भी साप करता है तो अनानास के साथ साथ इसका पौदा भी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनेफिट वाला है इसको आप रूम में भी आरम से लगा सकते हैं तो इसको गंबले में उगाना भी बहुत ही आसान है जो इसका फल होता है इसमें बिटामिन ए और बिटामिन सी बरपूर मातरा में होता है आजकल की महामारी में बिटामिन सी भी बहुत जरूरी है और इसके आप देख सकते हैं कि मैंने इसको गिलास में पानी में रखा था और ये तीन चार सेंटीमीटर लंबे हो चुके हैं अब ये गमले में लगाने के लिए बिलकुल तयार है अनानास के सेवन से सर्दी, खासी, सूजन गले में खरास और गठिया जैसी बीमारी में भी लाबकारी है यहाँ पाचन को भी ठीक करता है दिन में दो तिन वार इसका सेवन करने से उम्र बढ़ती है और साथ में आँखों के रोशनी के लिए भी ये बहुत फैदे मन्द है कैंसर फत्री जैसी बीमारी में भी भी ये ठैड़ा देता है ब्लेड प्रेशर वीए नियांदर में रखता है बदहज्मी को दूर करता है मोटा पे को भी नियांदर में रखता है और चरवी को भी ज्यादा देता है तो इसको उगाने का सबसे बढ़ीया तरीका यही है कि आपने मार्केट से एक णाश लेना ह अनानास आपने कच्छा नी लेना है थोड़ा पका हुआ लेना है तो पका हुआ जिसमें पीला कलर थोड़ा सा ज्यादा होगा तो वह अनानास अमलो पका हुआ है और इसके जो उपर का यह हिसा है इसी से हम नया पौदा ग्रो करेंगे इस उपर का हिसा हम इसको काड़ देते और जो इसमें जो पतिया factor हिसे में उनको हम निकाल देंगे म 2004 अगर उनको हम इसी निक देंगे तो यह पतिया पानी सड़ जाएंगी यह जड़ें भी इसमें तो इसकी पतियां निकालना बहुत ही ज़रूरी है कम से खम दो इंच के आज-पास आप इसकी पतियों को उड़ा दें हटाने के बाद आपने एक गिलास में पानी लेना है और इसको कम से कम 10 दिन तक उस पानी में रखना है यह पतियां जो है अब उपर के हमने हटा दी है और एपने यह निचे का हिसा है इतना ही हिसा आपने पानी में डूबोना है ज्यादा हिस्सा पानी में नहीं डूबोना है तो हब हम एक गिलास में पानी ले लेते हैं और पानी हमने बहुत ज्यादा नहीं लेना है पानी जो निच्चे वाला हिस्सा है वही पानी में डूबना चाहिए पूरा जो उपर का हमारा ये पौदा है ये पूरा ही डूबना च दस दिन बाद आप देख सकते हैं कि कम से कम तीन चार सेंटिमीटर नमीज जड़ें आ चुकी हैं और अब यह बौधा गमले में लगाने के लिए तैयार है इसके लिए जो पॉटिंग मिक्सर लेंगे वह 50% मिठी और 50% खाद लेंगे खाद आपके पास कोई भी हो सकती है बर्मिक कमपोस्ट हो सकता है या गोबर के खाद हो सकती है और आप इसमें 10% कोको पीट भी आप इसमें मिला सकते हैं तो यह पौधा हमारा लग चुका है दोस्तो यह बहुत ही फायदेमन पौधा है एक तो यह ऑक्सिजन देता है 24 गंट चलते हवा को भी साप करता है और दूसरा इसमें बिटाइम विवि भरपूर मातरा में हैं तो आफ इस फौद्अ को अब्यों कर सकते हैं इसके फल को यूज कर सकते हैं और उपर एक इससे को पैंकना नहीं है उससे आप नया पौधा तयार कर सकते हैं आजकल दोप बहुत लोगों को इसका फायदय मिले तो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें घंटी जरूर दबाना ताकि हर वीडियो की नौटिपिकेशन आपको मिल जाए वीडियो देखने के से बहुत बहुत धन्यवाद